नमस्कार इंडिया टीवी पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी शरीर में हमारी तवचा सबसे अनोखी और कॉम्प्लिकेटेट है स्किन हमारे शरीर में बॉजर स्रिक्योर्टी पोर्स की तरह काम करती है खत्रा कुरोना का हो या फिर किसी और इंफेक्शन का सबसे पहले स्किन पर ही हमला होता है और स्किन अपनी क्षमताग से संक्रमन को रोकने की पूरी कोशिश करती है जिसमें कभी वो जीट जाती है तो कभी अफेक्टेट भी होती है यही वज़ा है कि हम तवचा को सबसे अनोखा कहते हैं क्योंकि स्किन की सबसे बाहरी लेयर हमेशा डेड होती है स्किन के इसी आउचर लेयर से हमें अपने हल्त का पता चलता है अगर हम स्वस्ट नहीं होंगे तो हमारी तवचा भी हेल्दी नहीं होगी कई बार तो स्किन पर शरीर के सिस्टम में चल रही खराबी का भी सिगनल नज़र आने लगता है जिसे हम स्किन डिसीज के तौर पर जानते हैं इन स्किन डिसीज से छुटकारा पाने के लिए हमें शरीर के उन सिस्टम को ठीक करना पड़ता है और यह सब योग और आयनवेट से संभब है तो आज स्किन से जुड़ी हुई तमाम समस्याओं के निदान के लिए इंडिया चीजी पर स्वागत करते हैं योग गुरू स्वामी रामदेव का जिनकी तवच्छा से उनकी उम्रे का पता नहीं जलता स्वामी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रणाम मिनाक्षी जी आपको और इंडिया टीवी के करोड़ों हमारे योगी दर्शकों को स्वामी जी हेल्धी स्किन का रिलेशन हमाई डाइट, डाइजेशन और लिवर फंक्शन के साथ ही ब्लड सर्कुलेशन पर नेरभर करता है स्किन में होने वाले रोगों से मुक्ति तब तक मुश्किल है जब तक की शरीर अंदर से हेल्धी ना हो हेल्धी स्किन के लिए डाइजेशन ठीक होना सबसे ज़ादा ज़रूरी है ऐसे में वो कौन-कौन से योगा भ्यास हैं जो हमारे अंदरूनी शरीर को मश्बूत बनाएंगे जिससे कि हमाई तबचा भी खिल उठेगी मिनाक्शी जी सबसे पहले तो हमारे रोम कोपों से पसीना पूरा निकरना चाहिए जो हमारे सीबेसियस जो ग्लैंड है जो रोम कोपी के मूल में होते हैं वहाँ पर यदि ओयल ब्लॉक हो जाता है तेल बाहर निकलता रहता है तो चिकना ही रहती है मोश्राइजिंग रहती है लोग बाहर से पर कई तरह के ऐलिमेंट लगाते हैं एक दिन हमने पहले बताया था पुरा पपीता, केला, बादाम, चिरोंजी, हल्दी, मजीट, खीरा, चंदन, नीम, आदी किस तरह से लगा करके मुलतानी मिट्टी या आज हमने भी रखी वी है ये मुलतानी मिट्टी या से भीगो देते हैं, अब ये मने आ तैयार की वी है इसको कैसे लगा करके इसका हमने ये मुलतानी मिट्टी का फेस पैक और ये अलवेरा कांती लेक, ये सब हमने बताया था लेकिन ये तब लाब करेगे जब आपकी स्किन से पसीना पूरा निकलेगा, पसीना निकालने के आर्टिफिशल तरीके भी होते हैं, लेकिन सबसे अच्छा है नेच्रूरल तरीके से आप पसीना निकाल सके, अब इसके लिए एक तो मैं धीरे-धीरे प्रणायम बताता हू जिनको ब्लड पैशर है, हाट के प्रणायम है, असमा है, कमजोरी है, उनको तो धेरे करना है, लेकिन तेजी से ये थीरे से प्रणायम करें, यंग स्टार्स के लिए बहुत जरूरी है, एक में नट में पुरा पसीना चुने लगता है, रोम, रोम से पूरी सफाई हो जाए पस्री का, कपाल भाती, ये जवानों के लिए, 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 ये जवानों यह fast कर सकते हैं बाद में हम धीरे-धीरे भी बताएंगे मट थेरापी भी आज सिखाएंगे तो पहले तो यह बता रहा था आप तेजी से exercise करें तेजी से दोड़ लगाएं तेजी से चलें यह आप बहुत जादा तेज exercise नहीं कर पाते हैं तो कम से कम में बिलकुल easy exercise जो बड मिलमेशासों के साथ 35-50 बार जब ऐसे कर लेते हैं से लीवय अस्प्लीन इटेस्टाइन पिन्कियास पूरा क्योंकि यदि आपका लिवर ठीक है आपके आते ठीक है आपका डाइजिसन अच्छा है खानकान अच्छा है अंकुरिते लेते हैं सुबसबये सिक्स कम से कम पचां कम खाते हैं उनको ये कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो 25-50 बार ऐसे कर लिया ये तो सब कर सकते हैं 25-50 बार ये कर ले मैं पसीना निकालने का सरल उपाय बता रहा हूं एक तो प्रनायाम दूसरा पसीना निकालने के लिए ये भुजंगासन ये 25-50 बार हो जाता देखो मैं आपको 30 सेकेंड में 30 बार कर करके बता रहा हूं 30 सेकेंड में 30 सेकेंड मैं 50 बार करके बतात हम ऐसे यह लम्मे लमोह शवास आप जो कम से कम नता Sutra क् efforts कर दो क्या है और भुजंगा निकाल जाएगा तो बार ऐसे कर लिया तो ऐसे कमर भी अच्छे रहेगी सो साल तक और चमड़ी भी अच्छे रहेगी पसीना बढ़िया निकलेगा इससे तो यह दो अभ्यास बताए पसीने निकालने के लिए फिर सीधे लेट करके पैरों को उपर नीचे करते हैं तो इसे पसीना निकल जाता है 25-25 बार ऐसे कर लिया तीन अभ्यास ऐसे यह बैठ करके उल्टे लेट के सीधे लेट किया हो गये खड़े हो करके खाली ऐसे जोगिंग करते हैं अथवा ऐसे यह चोटे बच्छे को भी करवाया जाता है आजकर आर्मी में पहरह मिल्टी में भी सब जगे करवाया जाता ह 25-25 बार ऐसे कर लिया और कुछ ने तो हैसे 2500-200 वार ऐसे तेज़ चलिये इससे पशीना आजाता है ऐसे यह साइड में ऐसे जुखते हैं क्रोस करके ऐसी जुखते हैं ऐसे 1500 बार कर लिया तो पाशात अभ्यास तो यह पशीने लाने के लिए पशीना बहाने के लिए अब प पेट साफ होगा, मलमुत्र ठीक होगा, तो शरीर सुद्ध होगा, श्वास से शरीर सुद्ध होता है, तो पसीने से, मलमुत्र से, श्वास से गंदगी निकलती है, और अच्छे विचारों से जो बरे बुरे विचार हैं, हमारे दिमाग में जो कसरा घुसा हुआ वो निकल ज जिनका पेट खराब रहता है उनको स्कीन की बिमारियों कि आते हैं लीवर स्पिलीन कीड़नी का स्वस्थ होना बहुत जरूरी है आप यह अपने चमड़ी को बहुत अच्छा रखना चाहते हैं आप चाहते हैं कि साथ साल में भी आपकी चमड़ी तीस साल की दिखें आपके जो बायलाजी का लेज है वो कम तवी दिखें कि जब आपका पेट ठीक रहेगा और पेट ठीक रखने के लिए आहार का ठीक रखना है जोरी जी कब्ज नहीं रहना चीज़ बहुत ज़्यादा कब्ज रहता है तो त्रिफला चौन लेलो हरी सब्ज दॉक्टर नीरत जी मेरे बगल में बैठे हुए है नेचरोपैथ के देश के सबसे बड़े डॉक्टर ने पिछले 40 सालों से इसी सेवा में लगे में कितनी पुस्तिके लिखी है तो इन्होंने मेरे से बताया मैंने प्रियोग किया औरू को बताया जिनको 20-30-40-50 साल पुर अब करती है मंडू का सन्वान दो तरह से किया जाता है एक तो यह मुठ्या बंद करके और दूसरा ऐसे हचे लिया से लगा के यह पास से साथ आसन बता रहे हैं लिबास, प्लीन, इंटेस्टाइन, किड्नी के लिए कब जे ना रहे कोई भी टॉक्शन ने रहना चीव ही तर और शरीर की शुद्धी के लिए हम लोग कायकल प्वाथ पिलाते हैं कायकल पटी देते हैं महमद जी स्टारेट खडीरा रिष्टे देते हैं नीम घिलो यह पीने के लिए देते हैं तो एकदम शरीर शुद्ध हो जाता है, खून शुद्ध हो जाता है, मंडूकासन यह शुद्ध है, यह जरूरी है, पेट और डाइजेशन का रोल स्किन फे कितना ज़ादा चुड़ा हुआ है, तीन चीजें सबसे महत्वपून हैं, एक पेट, मंडूकासन, शुषकासन के बाद योगमुद्रासन करते हैं, पदमासन में बैठ करके बाएं हाथ नीचे दायों उसके उपर रखते हैं, जिनको भी किसी भी प्रकार का, पिंपल्स, रिंकल्स, एक्ने, ड्राइ स्किन, सोराइसिस, एक्जीमा, लिकोडर्मा, सफेद दाग, उसका मूल कारण है पेट की खराबी, लीवर की खराबी, आतों की कमजोरी, और लीवर की नीके फंक्सन का ठीक न होना, दूसरा बड़ा कारण है स्ट्रेस, और तीसरा है फिर आहार, जैनेटिक कारणा दी तो होते ही हैं, आहार में जितने तीके, तले, विरुद आहार, दूद के साथ नमक खाते हैं, तो दूद के साथ नमक, आज को लोग चाहें के साथ कोफी के साथ नमकिन चीजें खाते रहते हैं, और खाना खाया उसके उपर से खीर खा लेते हैं, खाना खाया उसके तुरंद बाद दूद पी लेते हैं, तो छोटी छोटी बाते हैं, इनसे हमें बचना पड़ेगा, विरुद आहर से बचना पड़ेगा, तो मत्यासन अथवा अर्धमत्ये अंद्रा अथवा वक्रासन ये बहुत जरूरी है ऐसे एक तो धे ठीक रखना और पानी के मात्रा जो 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 देखी समय सब भी पहते टिक्विट किसी भी रूब में लेना चाहिए यिर बहुत जरूरी ए अर्धमत्ये टृरelectób प्रणायम भी पताएंगे बड़ थे पर लगाएंगे जैसे मैंने बताया नभी यह भो करके मुलतानी मिट्टी अब इसका एकड़ पेश्ट बन जाएगा इस पेश्ट को फिर ऐसे चेहरे पर लगाएंगे अभी बताएंगे पूरा तो यह पिग्मेंटेशन किसी भी तरह का हो पिग्मेंटेशन है ड्राइ स्कीन है पूरा का पूरा पूरा पिंपल्स लिंकल्स जाया पूरी कालिमा च्छा जाती है माताओं को तो ऐसी यहां आँखों के नीचे और यहां तक आती है पुर्षू को इ और फिर मिट्टी का मड़ सनान जिनको पूरे शरील में चर्मरोग हो तो मड़ सनान बताएंगे एक आदमी को तो अभी मिट्टी में तुम ढूब जाओ बेटा पूरा लगाने अभी हम आपको एक पानी में दूबना तो हमने सुना था स्वामे जी आज हम पहली बार इंडिया टीवी के दर्शकों को मिट्टी में डूबना बताएंगे और इसके फायदे क्या-क्या है वो भी हम आपसे समझेंगे स्वामे जी आज में पूछ रही थी कि जो आपने मुल्तानी मिट्टी भिगोई है आज नए अवतार में दिखेंगे आज स्वामी रामदेव भी हम इंतवार कर रहे हैं उस हिस्वे का जवाब एक नए अवतार म में भिगोनी चाहिए यह पानी भी भो सकते हैं गुलाब जल में भी भो सकते हैं इसको कच्छे दूद में भी भो सकते हैं और हनी में भी भो सकते हैं और यह दी बहुत अच्छा आपको फेस्पैक बनाना है तो मुल्तानी मिट्टी और एक डीमक की मिट्टी होती है और ढे कपडशन कर लें दीमक की मिट्टी को कपडशन कर लें फिर उसमें कच्छी हल्दी एलवेरा कैकल तेल हम एक बनाते वो कांती लेप ये चीजे तो घर में आसानी से मिल जाते हैं उसमें थोड़ा पकावा पपीता केला चिरोंजी ये सब डाल सकते नीम के पत्ते ये एक ऐसा लेप बना लें उत्तान पाधासन एक से दो मिनट जरूरी ये नोकासन और इसको रात को भीगोदे और सुबह चेरे पर लगाए और चेरे पर लगा करके फिर आधा से एक घंटा फिर योग अभ्यास कर लें प्रानायाम करने फिर उसको वास कर लें ये इतने अभ्यास और इसे बन पाए तो फिर पाधा गुष्ट नासास परसासन थोड़ा कठीन है आप तो करने लग गई हो मिनाची जी इसको पहुत प्रसासन तो मैं कह रहा था आप मिट्टी के अंदर मुलतानी मिट्टी दुमई की मिट्टी मिट्टी सब एक जैसे नहीं होती है दूद दूद स प्रकार की क्वालिटी है तो सब से अच्छी होती है चिकनी मिट्टी कोई पीपल या बरगत के पेड़ के निच्छे की पुरानी मिट्टी जमीवी होती है उसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं वो बहुत जबर्दस लाब करते हैं तो ऐसे इतना तो यह आसन जरूर करन जा था और यह बल्दने के बाद में इतनी चिकनी देखो यह तैयार होगी एब यह ऐसे अब यह ऐसी चिकनी मिट्टी तैयार हो जाती है अब इसमें अमने मैने आप कच्छी हल्दी ऐल वेरा और ंीम इसके अंदर यह सब चीज़ें कची तो रात को भिगु दियें इसके अंदर थोड़ा पका हुआ पपीता पका हुआ केला ये और बादा मराद कोई डाल सकते हैं तो ऐसे ये चेहरे पर लगा लिया तो आदा घंटा ऐसे फिर ये लेप रखें ऐसे ये इसकिन के लिए तो बहुत अच्छा है ये मुलतानी मिट्टी का लगा सकते हैं अले व सी किसे के हाथों में किसी किसी के जो है यहां पूरे शरीर में ड्राइश किन होती है ये तो बताया हमने घरेigon रूप आए फिर ये कांटी लेप स्वामी जी आप बता रहे हैं अलोविरा के साथ मिक्स करके लगाने वाला क्या इससे फॉराइसिस जैसे गंभीर तवजा की बीमारियां एक्जीमा जैसे गंभीर बीमारियां भी ठीक हो जाती हैं देखो सोराइसिस के लिए मैंने बोला था सरसों का तेल या कायकल तेल ले करके और उसमें कैक्टिस उसका पानी कैक्टिस को विधारा बोलते हैं उसको थूहर बोलते हैं गाउं की भासा में थूहर को विधारा को उसमें तेल में पका लिया और पका करके और उसको लगा लेत तो करीब एक सब्दाज से लेकर के एक महने के अंदर वो पूरी स्किन की प्रोब्लम सोना इसी ठीक हो जाता है उसमें मुनक का अंजीर तो देते ही हैं खाने के लिए हरी सब्जियों का ज्यादा प्रियोग करवाते हैं वो जबर्दस सलाब करता है और अंगूर कल पर आ देत हैं आतों की कमजोरी है तो उसमें फिर अनार देते हैं ऐसे मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले यह नास्पती सुवह से शाम तक नास्पती तीन चार खालो कितना भेंकर पेट का कितना पुराना रोग हो दूर हो जाता है पेट की और लिवर किड़नी की पुरानी बीम पाराओं में यह चाहिए ड्राइस की नहीं सुराइसी से एकजीमा लिकोडर्मा सम्मेलाब करेगा शुत्र घनमने लेप बना रखा है शुत्र घनलेप वह सफेद दाग के लिए विश्यश लाब करता है तो अलग लग लेप हैं सुराइस के लिए मैंने थूर का तेल बता दिया जिनको लिकोडर्मा सफेद दाग है उनके शुत्र घनलेप वह कच्छे दूद में लगा सकते हैं सामन रूप से यह जो पिंपल्स रिंकल्स एकने यह ड्राइ स्कीन और ओईली स्कीन है उसके लिए यह लेप बता दिया अब यह और भी कही प्रोब्लम है तो और भी क मदलने लगा है आप इंतिजार करेंगे लोग जब आप मठ थेरपी शुरू करेंगे तब ना जाने क्या रूप आप दिखाएंगे लेकिन दर्शब इस वक्त सोच रहे होंगे कि यह ल्यूकोडर्मा जैसे जो बिमारी है इतनी तरीके की दवाएं खाते हैं इतने तरीके क तेल लगाते हैं लेकिन यह बिमारी उनका साथ नहीं छोड़ती है ऐसे बहुत से लोग हैं जो इस बिमारी के साथ साथ ही इस दुनिया से जाते हैं किस तरीके का लेप या जो यह लेप आप लगा रहे हैं क्या वो लिकोडर्मा में भी कार रहे हैं यह सच है कि एलो पैथी के अंदर इसका इलाज नहीं है और मैंने ठीक किया उनके पूरे record मेरे पास है यहां इससाद्य रोगों मैं लिकोडरमा की बात करता हूँ सुराइसिस की बात करता हूँ तो उसके पूरे scientific evidence मैंने होग बिमारीं के हजारों हजारों करइब पाच करोड़ लोगों के हमारे पास में scientific documentation है record हमारे पास जबरदस चीजे हैं ये खाली जोक नहीं है ये खाली बाच्छों के नहीं के लिए हम यहां पर नहीं बैठें प्रभचन देने के लिए जो realistic चीज है वो यह हम बताते हैं तो लिकोडर्मा भी मिनाक्षी जी ठीक होता है अब मिट्टी को लोग हलके में ले लेते हमारे साथ में डॉक्टर निरजी बैठें इन्होंने लाखों लोगों को मिट्टी चिकित्सा हवा पानी और इस वायू की चिकित्सा से ठीक है हम तो प्रिच्वी अगनी वायू जलाकास पंचे तत्तों पर आधारी जो चिकित् प्रिच्वी चिकित्वे थे आधारी चिकित्सा से उनुने कभी नहीं देखी थी पहला मडपूल इंडिया में देखा और पहला मडपूल मडशनान का वह पेरिस में बनाया गया बताओ अब हम यहां पर बना रखने हैं अब आपको वही ले चलते हैं हम स्वामी जी उधर चलेंगे लेकिन उससे पहले आप एक चैलेंज देदीजे हैं हमाने दर्शकों को क्योंकि जो आप चैलेंज देते हैं उसके इंतिसार दर्शक बहुत बेसबरी से करते हैं तो शेलेंघ मैं अभी कल तो वो जो शेलेंज दिया था वो तो थोड़ा लंबा हो गया था तो जो थोड़ा बचे है और बुजर्ग गाए वो इतना तो करी सकते हैं ऐसे करते करते इस तरह से ये चैलेंज जह कल का ऐसे यो यही वाला है और ऐसे पास साथ जो है पास साथ बार पास बार जो पल्टी खानी है उसका चैलेंज एक्सेप्ट हो जाएगा तो स्वामी जी आप जब तक मड़ पूल तक आप पहुंचें वरा हम ये दिखा देते हैं कि वो कौन-कौन फे दर्शक हैं जिन्होंने कल का चैलेंज कंप्लीट करते हुए बहुत खूपसूर्टी से ये बताया है कि वो कितने बड़े योगी दर्शक हमारे बन गए हैं ये देखिए मयूर चाल स्वामीक जी की मयूर चाल तो हम देखें ये ये कल का चैलेंज बिना हाथ लगाए चलाग लगाना और यदि को ये ना कर सके तो उल्टी- हाथ लगा के जिन्हों ने बखू भी आपका दिया हुए चैलेंज को निभाया है अब आज का जो चैलेंज है फॉर्मी जी बता रहे हैं मयूर चाल करना है जी आप पहुंच गे मड़ पूल पर एक तो भूत देखो इधर ये खड़ा हुआ है यह यह हमारे यहां पर ठैरापिस्ट होते हैं ऐसे मड़ पूल यह तो मैंने संत्कुटिर में अभी तैयार किया है तो इसमें मिट्टी में तैयरते हैं डूक्टर साब बता रहे थी पेरिस में किसे ने बनाया पहली बार जो बिस्टो की मानी ही कौस्मेटरलरजिस्ट है एनी कलारा उन्होंने पहली बार इसे पेरिस्ट के पास में 20 के दूरी पर उन्होंने बनाया था जहां पर बिस्टो क को प्रेड़ना मिली थी हिंदुस्तान से ही क्योंकि हिंदुस्तान से एक बार जो है किसी रास्ते से गुजर रही थी मद्ध पर देखी कुछ कि आपके तलाब के किनारे कुछ बिक्रता बिचेतर आकिरतियां दिखी वहां जाकर ड्राइबर को रुकवाया वहां फिर गए यह वहां पर और जाकर देखा कि वे महिलाएं थी जो पूरे स्थी मिट्टी लगा रखी थी और उसके बार जब वो अच्छी तरसे तलाब में से निकली अच्छी तरसे धो करके फिर उसने देखा आपने यानि बिवकी के पैरा मीटर पर उसने नापा कि यह महिलाओं का जैसे मद्ध यूग ने आपकी नाइकाओं को देख रही है कि लिए पेट्रा मुनलीसा को पद्मिनी को देख रही है तो उन्हें बड़ा आश्चर हुआ कि मिट्म इतने दिविगुन है जो हमारे सौंदरी को इस प्रकार से निखारता है फिर उन जो है उसका वीजा खत्म हो रहा था फिर उन लोटकर का एक साल तक उन महिलाओं के साथ रह करके और उसने इसकी पूरी ट्रेनिंग ली कि कैसे सुबह सुबह समस्त कामों से निविर्थ हो करके महिलाओं कलाब के पह जाती हैं और वहाँ पर जाकर के अपने सिधस्त हाथों से अपने सरीर को पूरे सरीर पर मालिस करती हैं मिट्टी की नहाती हैं और यह सीख करके फिर उजाकर कि उसने पहली बार वहाँ पर प्रिस में ये मड़ पूल का निरमान कि रहा था कि आप देख रहे हैं कि स्वामी जी जो है पूरी मड़ बात ले रहे हैं अब सवामी जी ने क्योंकि अपने कान का इपी निकाल दिया है वह नहीं से पूछते हैं जी हमारी संस्क्रति वे दो में बहुत ही सांदार मंत्र है और इसे हमने को रिलेट किया है जो TB के पहली दवा estreptomycin और neomycin की खोज उन्होंने मिट्टी के कलचर के द्वारा उन्होंने किया था और क्योंकि उन्हों में देखा कि मिट्टी में बड़े Сुच में जिवानी होते हैं जिनको microbes बोलते हैं लेकिन उनकी बड़ी स्टिती ऐसी थी कि कभी वो fungus की तरह आच्रन करते थे कभी bacteria की तरह तो उन्हें देखा वह इसको किस group में रखें तो उन्हें कि निया सब्द गरा एक्टिनो माइसिटेज तो उन्हें उस सिर्मेस Curry querty No My Cities कहा जाता है तो यह जो है अधभूद है यह इतना ही नहीं अभी हाली में आपके स्वान्थ सी इन्वर सिटी वे रिल्स के बाइग्यान को ने और आपके जो है कुछ इराक के बाइग्यान को ने और मेक्सिको के बाइग्यान को ने मिल करके एक बहुत ही अद्भूद खोज किया है उन्होंने पर्मंग फर्मंग पहारियों में जो आपके उत्री आयर्लेंड में है वहां पर विशेष प्रकार की मिट्टी पाई जाती है और उस मिट्टी में आप देख रहे हैं जो आप देख रहे हैं वो टीवी इतिहास में है यह पहली बार है अद्भूत द्रिश्याब देख रहे हैं कि स्वामी रामदेव इस वक्त मर्ड ठेरेपी ले रहे हैं यानि यह वो ठेरीपी है चो मिट्टी के जरी हमारे शरीर के हमारे च्वाइव आज आप सारे विकारों और बैसे ऊद्टी आप इससे पहले आपने स्वामी रामदेव को इस रूप में टीवी जगत के इतिहास में कभी नहीं देखा होगा जो आज आप इंडिया टीवी पर देख रहे हैं प्लेव सीला निमोनी इस कहते हैं आपके कई इस प्रकार के रेश्टेंस जिनका जो है कोई इलाज नहीं है पूरी साथ करके कान में लगाना पड़ेगा मदर है बेद में एक बहुत सुद्र मंदर है कि उपस्थ आस्थे अन्मिवा आयक्षमा अप उपस्थ आस्थे अन्मिवा आयक्षमा और ये वेदों से ले करके आईरवेद में इसकी बड़ी महिमा है मिनाक्सी जी अभी मैं एपी लगाओंगा कान में तो फिर आपको सुन पाओंगा और हमारा कोडिनेशन बेहतर हो पाएगा तो कान पूछ करके एपी लगा दो भई कान ने भी ये मृतिका सनान कर लिया है स्वामी जी को देखकर ऐसा लग रहा है कि कोई मिट्टी का पुदला वहां पर रखा हो लेकिन क्योंकि ये मिट्टी के पुदले नहीं है ये स्वामी जी खुद है ये मलंग है इस वक्त मिट्टी में मलंग नज़र आ रहे हैं स्वामी मिट्टी से सने हुए हो तो क्या थंडग आपकी तवचा को मिल रही होगी तो स्वामी जी अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो ज़रा सबसे पहले तो आप हमें यह बता है मिनाक्षी जी अब तयार हो गएं विल्कुल आप तयार हो गएं मैं तो यह सोचे थी कि मैं किसी मिट्टी के पुतले से बात कर दी हूँ लेकि यह द्रिश्य शाय टीवी जगर केति हास में कभी किसी ने नहीं देखा होगा आप यह बताएं यह मिट्टी है क्या यह कौन सी मि स्वामी जी आये हैं अब अगर उनसे संपर्ख साथना है तो थोड़ा इस मिट्टी को दूर करना होगा और उसके बाद से हमारा संपर्ख एक बार फिर से सवथ जाएगा स्वामी रामदीव के साथ और हम उनसे समझेंगे अगर यह मड़ थेरपी हम घर में करना चाहें तो स्वामी जी सबसे पहले तो आप यह बताएं कि यह मिट्टी कौन सी है यह मिट्टी चिकनी मिट्टी हमने हजारू अर्शु पुराने हमारे हाँ पर पेड है योगा ग्राम में उनके नीचे से उठाई है वहाँ कोई कैमिकल नहीं पड़ा था साइद जब से धरती बनी है तब से वो मिट्टी इन बाहिये कैमिकल्स के विशेले प्रभावों से मुक्त है वहाँ से मिट्टी लिए इसले देखो मेरे पैर भी फिसल रहे है स्वामी जी ये बताए अब इस मुक्त कर सकते हैं और इसके फाइदे क्या क्या है अब बताएं तो घर में ऐसे मिट्टी लगा करके और उसके बाद में सारे प्रनायाम करें जो मैं बोल रहा था भी सामन्य गती मध्यम गती से अतिवर गती से तो शरीर की इंद्रियों की चित्त की चेतना की आत्मा की पुर्या सित्व की शुद्धी हो जाती है शुद्धो हम बुद्धो हम संसार माया परिवर्जितो सी सुद्धो सी बुद्धो सी निरंजनो सी शुद्धो हम बुद्धो हम मुक्तो हम तत्व मसी प्रज्यानम ब्रह्मया मात्मा ब्रह्मा शिवो हम शिवो हम अहम ब्रह्मास्मी ओम नमस्षिवाया ओम नमस्षिवाय की जो हमारी जो परंपरा है तो वो शिवत तो अपने भीतर अनोभव करते हुए ऐसे पांच मिनट भस्तिका करें कम से कम कम से कम दस पंद्रे मिट कपाल भाती करें और जिनको असाध्य रोग हो गए हैं चमडी के मने पूरे शरीर में एक्जीमा, सोराइसिस और लिकोडर्मा पूरा शरीर दाग धब्बूं से भर गया है ड्राइ स्किन पूरे शरीर में वेरिकोज वेंस, पूरे शरीर में दर्दे भी हैं मैं ये कह रहे थी फवामी जी कई लोग ऑनलाइन दर्शक जो हमारे पाद जुड़ रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि फवामी जी तो नायक फिल्म के अनिल कपूर बर लग रहे हैं उसमें भी एक मढ़ बात का ऐसा ही फीन था मैं शिव भोले के अवतार में हूँ हम कहते नि शिवो हम शिवो हम अहम अहम ब्रहमास में तत्वा मसीप प्रद्यानम ब्रहमा तो हमारे सब अरण्य वासी रिशी भत्रम इच्छंत रिशाह सर्विदाह तपो दीक्षाम उपनिशेद रग्रे ततो राष्ट्रम बलम ओजस्त दातम तदस्मी देवाउपसम नमन्तु तप शद्धेय उपसंत अरण्य शांता विद्वान सा भक्ष चर्यम चरंता सूर्य द्वारन ती विर्धा प्रयान यत्राम रिताह सा पुर्शोय व्यात्मा तो यह अनुलोम विलोम कपालभाती ब्रामरी उद्गीत ये सब करेंगे इसके बाद फिर सामान ने पानी से सनान क करने के बाद में फिर स्टीम बात लेते हैं फिर मालिस करते हैं फिर सोना बात देते हैं इसमें अलग-अलग तरह से पूरे शरीर को इस तरह से बना देते हैं कि जैसे मा की कोक से अमारा जन्म होता है एक बहुत पुराना भजान आपने सुना होगा तो उन्हें अजावर्चा भगवान खिलोना माटी का कुछ कह रहे हैं आप मिराक्षी जी जी मैं यह जाना चारे थी कि जो मठ बात हम लेते हैं कितनी देर तक हमें मिटी में रहना होता है और कितनी देर तक जब हम मिटी से बाहर आएं तो यह लेप अपने शरीर पर लगा रख सकते हैं यह आधा घंटा तक ले सकते हैं एक्सेप्सन के तोर पर हम विजेश परिस्तियों में एक घंटा भी ले सकते हैं स्वामी जी जैसे आपके बताए हुए योगा भ्यास यह मड थेरपी शरीर के बाहरी टॉक्सिडेंट्स हैं टॉक्सिंस को खीच लेती है वैसे आपके विचार शरीर के अंदर के टॉक्सिंस को बाहर खीच लेते हैं तो आपका संदेश हमारे लिए उस और शिदी का काम करता है तो यह अमारे डॉक्टर नीरत जी भी इसकी महिमा बताते जा रहे हैं मिट्टी के साथ जुड़े रहें अपने माता भूमी पत्रहम प्रथिव्या आसमान में कितने उचे उठ जाएं कभी भी आपने भीतर अहंकार नहीं आना चाहिए और धर्ती माता की कोख में हम जहर न डाले क्योंकि वही जहर फिर शाख सबजिया अन्न ड्राइफ रोट्स सब बन करके हमारी शरीर में आता है तो मिट्टी को पवितर रखें इस प्रकृती की पूजा का मतरब हम कोई अगनी पूजक नहीं है हम कोई नीम की पीपल की तुलसी की पूजा करने वाले कोई जड़ पूजक नहीं है ये सारे इस पूरे अस्थित्वों में एक ही चैतन्य सरोर भरा हुआ है ऐसे भाव से हम अपने पिंड में ब्रह्मांड में एक ही ब्रह्मतत्तो को देखें और इस प्रकृती में विकृती ना आने दें तो फिर न कोरोन आएगा न ब्रप्रशर शूगर न कैंसर न कोई रोग हमें सताएगा जीते जी हम सुखी रहेंगे और जाते समय हम मोक्ष में ब्रह्मलोक में प्रयान करेंगे तो मेरा सबसे एक ही संदेश है अपने तन का और तन का जो आधार है उस वतन की मिट्टी का हम ख्याल रखें और ऐसे जीवन को जियें कबीर की भासा में इस शरीर को जो भगवान की सोगात है जब जाएं छोड़ करके तब कोई इसमें रोग ना हो कोई विकार ना हो ऐसा सब जीवन जीए यही मेरी सब के लिए सुखकावन है स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस अगभुत अकल्पनिय द्रिश्य के लिए क्योंकि टीवी जगत के इतिहास में बार-बार कह रही हूँ ऐसा द्रिश्य कभी किफीन नहीं देखा होगा जो आज इंटिया टीवी ने देखा बहुत बहुत आपको प्रणाम योगित प्रणाम